तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, क्वेश्चन हो रहे थे काफ़ी ज़्यादा कि ये जो बास्केट होती है प्लांट्स में, जब हम नर्सरी से पौधा लेकर आते हैं तो इस बास्केट को निकाल कर पौधा हमें गमले में लगाना चाहिए या इस बास्केट के समेत ही पौधे को गमले में लगाना है। या फिर दोस्तों रेड सॉइल होती है, जो Red mitti होती है, Red mitti में पौधे लगे हुए होते हैं, तो पौधे को वैसे के वैसे ही Red mitti के समेत ही लगाना चाहिए या Red mitti को हटाकर फिर पौधे को गमले में लगाना चाहिए। आज की वीडियो में प्रॉपर मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में दोस्तों क्यों Red mitti में लगा हुआ पौधा आपका कुछ टाइम के बाद मर जाता है वो भी शेयर करूंगा। और इसके अलावा अगर गमले में लगे हुए पौधे आपके मरने लगते हैं, सही से चलते नहीं हैं, तो वो क्या कारण होता है, कैसे आप सही कर सकते हैं, साथ में वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर आप वीडियो को फेसबुक के ऊपर देख रहे हैं तो दोस्तों पेज को फॉलो ज़रूर कर लेना, क्योंकि वीडियो के व्यू तो अच्छे आते हैं फेसबुक के ऊपर, लेकिन आपने फॉलो जो है वो नहीं किया हुआ है। तो जो दोस्तों मेरा हिबिस्कस का पौधा आप देख सकते हैं, तो इस हिबिस्कस के पौधे को मैंने पूना से परचेज़ किया था। हम पूना से नर्सरी के लिए पौधे मंगवाते हैं। तो पूना में सबसे पहले क्या किया जाता है कि ये जो हिबिस्कस के पौधे होते हैं या फिर गुड़हल के जो और वैरायटी के पौधे होते हैं, या इसके अलावा दोस्तों जैसे कि गार्डनिया या मोतिया कली, मोगरा, ये सभी जो पौधे हैं वो पहले जो छोटी सी बास्केट आपने स्टार्टिंग में देखी उसमें लगाए जाते हैं, उसमें कटिंग लगाई जाती है। और बाद में क्या किया जाता है कि उसे जो जैसे ही वो ग्रो हो जाती है, उस बास्केट में कटिंग ग्रो हो जाती है, तो उस बास्केट के समेत ही पौधे को क्या किया जाता है कि नई मिट्टी में लगा दिया जाता है, जो Red mitti होती है। तो दोस्तों पूना की साइड आप अगर आप जाएंगे तो इस तरीके से जो सॉइल है आपको वो रेड ही मिलेगी, जैसे इस पॉलीथीन में आप देख रहे हैं। तो वहाँ की जो मिट्टी है वो रेड कलर की ही रहती है, रेड ही रहती है, जो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती है, सूखने के बाद पत्थर जैसी बन जाती है। तो जैसे वो बास्केट में पहले कटिंग तैयार करते हैं, बाद में उस बास्केट को वो डायरेक्ट ही जो है वो मिट्टी में लगा देते हैं, जिससे क्या होता है कि पौधा उसी में चलता रहता है। और बाद में वहाँ पर जो नर्सरी वाले जाते हैं या कोई भी जाता है वो पौधा अपना लेकर आता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये हिबिस्कस का पौधा जो है वो रेड सॉइल में है और बास्केट भी ऊपर से आपको नज़र आ रही है। तो चलिए इसे हम बाहर निकाल लेते हैं और आपको प्रॉपरली बताएंगे कि आगे आपने करना क्या है। चलो इसे निकाल लेते हैं और निकालने के बाद आपको दिखाता हूँ कि इसका सीन क्या है, आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो पौधे की रूट्स रहती हैं, जैसे आप देख सकते हैं, जो रूट्स रहती हैं वो बास्केट से क्रॉस हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। प्रॉब्लम तब आती है अगर ये जो बास्केट होती है, बास्केट से जो रूट्स हैं वो बाहर ना निकलें। रूट्स बाहर निकल चुकी हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप बास्केट के समेत भी पौधा लगा देते हैं तो आपका पौधा अच्छे से चलेगा।
और दूसरी बात, जैसे ही आपने गमले में पौधा लगाना है तो होल होना ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी लोग ये गलती करते हैं जो नए गार्डनर होते हैं, और होल के ऊपर पत्थर ज़रूर रखना है। तो चलिए जी, हमारा हिबिस्कस का पौधा है जो प्रॉपर मिट्टी में लगा हुआ है। तो दोस्तों इसे मैं बाहर निकालूंगा, जो रेड सॉइल में है तो रेड सॉइल को रिमूव करना है, हटाना है या नहीं हटाना है वो भी मैं बात कर लेता हूँ। पहले मैंने आपको बास्केट के बारे में तो बता दिया कि अगर बास्केट में होल हैं, जो रूट्स हैं वो क्रॉस हुई हुई हैं, तो आप बास्केट के समेत पौधे को लगा सकते हैं। तो दूसरा दोस्तों ये देखिए, मैं पॉलीथीन हटा देता हूँ। पॉलीथीन हटाने के बाद आपको दिखाता हूँ कि पूरे का पूरा ये पौधा रेड सॉइल में है, क्योंकि पूना की साइड से जो सॉइल है वो रेड ही मिलती है। तो अभी आप देख सकते हैं कि इसमें बास्केट है, बीच में बास्केट है, इसमें पहले बास्केट में लगा था, बाद में रेड सॉइल में है। तो अभी मैं क्या करूँगा कि इस सॉइल को हटाऊँगा नहीं। क्यों नहीं हटाऊँगा? क्योंकि दोस्तों इसकी जो रूट्स हैं, आप देख रहे हैं कि इसकी रूट्स बीच बीच में दिख रही हैं, वो हरी दिख रही हैं, ग्रीन दिख रही हैं, वाइट वाइट सी दिख रही हैं, जिनकी ग्रो ग्रोथ हो रही है। ये देखिए आप, मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाइट है पूरी तरह से। इससे पता चलता है कि जो रूट्स हैं वो ग्रो हो रही हैं। अगर ये रूट्स ब्लैक हो जाएं, इस तरीके से वाइट ना दिखाई दें और बहुत ज़्यादा रूट्स हो जाएं, तो आपने मिट्टी को हटाना है। नहीं तो दोस्तों आपको मिट्टी को हटाने की ज़रूरत नहीं है अगर आप अच्छे गमले में लगा रहे हैं। तो दूसरा ये पौधा मेरे पास है जो बास्केट में है, तो दोनों तरह के पौधे लगाऊंगा मैं। इससे मैंने रेड सॉइल पूरी तरह से हटा दी है, लेकिन बास्केट अभी भी है। तो बास्केट भी अगर आप हटाना चाहते हैं तो वो हटा सकते हैं। तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि हम अगर रूट बॉल के समेत, Red mitti के समेत पौधे को लगाते हैं तो भी हमारा पौधा मर जाता है, अगर हम Red mitti और ये बास्केट निकाल कर लगाते हैं तो भी मर जाता है। तो मैं दोनों तरीके से पौधा लगाऊंगा और आपका पौधा मरेगा नहीं। अगर आप मिट्टी हटाकर, बास्केट हटाकर पौधा लगा रहे हैं तो पौधे को गमले में लगाने के बाद उसकी केयर अलग तरीके से करनी है। अगर आप बास्केट और ये मिट्टी के समेत पौधे को लगा रहे हैं तो इसकी जो केयर है वो अलग तरीके से होगी। दोनों की केयर जो है वो अलग-अलग तरीके से की जाएगी, जिससे क्या है कि आपका पौधा कभी मरेगा नहीं, ग्रो होगा। तो चलिए सबसे पहले तो हमने जो एक सॉइल मिक्सर तैयार किया है वो हम ऐड कर लेते हैं। ये हमारा सॉइल मिक्सर है दोस्तों, ये अच्छी सॉइल है, ना तो ये ज़्यादा हार्ड है और ना ही दोस्तों ये बहुत ज़्यादा रेतीली है। ये मिट्टी सॉफ्ट है, जो सानी हुई मिट्टी है, इसमें कोई भी आपको ऐसा फर्टिलाइज़र नहीं देखने को मिलेगा जो मैंने केमिकल फर्टिलाइज़र ऐड किया हो। इसमें सिर्फ मैं ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दूंगा, क्योंकि दोस्तों इस समय हम एक तरह का रिपोर्ट कर रहे हैं, नया पौधा जो है गमले में लगा रहे हैं। तो स्टार्टिंग में पौधा जो है वो ज़्यादा खुराक नहीं मांगता, भोजन नहीं मांगता, वो पहले धीरे धीरे गमले में सेट होता है, अपनी पावर खुद बनाता है और बाद में उसे फर्टिलाइज़र देना चाहिए, बाद में ही वो फर्टिलाइज़र ले पाएगा। तो चलिए दोस्तों एक पौधा हम प्रॉपर इस तरीके से लगा देते हैं रूट बॉल के समेत, आप देख सकते हैं।
अब जो पौधा आपने रूट बॉल के समेत लगाया है उसका आपने क्या करना है कि उसे आप डायरेक्ट धूप में रख सकते हैं, क्योंकि फ्लावरिंग प्लांट है, उसे आप डायरेक्ट धूप में रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, वो ऐसे एक ऐसे चलता रहेगा। लेकिन आपने बस ध्यान रखना है कि जैसे आपको लगे कि इसकी जो रूट है वो बॉन्ड होने लगी हैं, जब मिट्टी ज़्यादा हार्ड रहने लगी है, तो आप दोबारा से इस पौधे को निकाल के दोबारा से लगाएं। ऐसा नहीं है कि दो या चार दिन के बाद ही, कम से कम सिक्स मंथ या एक साल के बाद इसे आपने थोड़ा सा चेक करते रहना होगा बस, क्योंकि इसकी रूट्स जो हैं वो बहुत जल्दी बन जाएंगी, जो रूट्स हैं वो बॉन्ड हो जाएंगे, पूरा गमला आपका जो है वो जड़ें से वो रूट्स से भर जाएगा। तो इसीलिए आपने उसका जो ध्यान है वो थोड़ा सा ज़्यादा रखना है। तो हमने ऊपर से मिट्टी डाल दी है, तो मिट्टी डालने के बाद अब हम क्या करेंगे कि जो हमारे पास ये वर्मी कंपोस्ट है दोस्तों, ये मिक्सर है, ये वर्मी कंपोस्ट है, तो हम वर्मी कंपोस्ट ऐड करेंगे और वर्मी कंपोस्ट थोड़ी सी पावर देगा। ये केमिकल नहीं है, ये बिल्कुल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है जो हिबिस्कस के ऊपर बहुत अच्छे से काम करेगा। तो बस अभी हम ये जो काम है वो कर देते हैं अच्छे से। तो दोस्तों अब दोबारा से हम फिर ऊपर से जो मिट्टी है वो डाल देंगे और ये जो हमारा पौधा है ये लगकर पूरी तरह से तैयार है। तो बस दोस्तों इस बात का आपने ध्यान रखना है कि इस तरीके से इस पौधे को लगाना है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप सॉइल हटाकर और जो हमारी बास्केट होती है वो छोटी सी बास्केट रहती है वो हटाकर पौधा लगाना है तो वो कैसे लगाना है, उसकी केयर कैसे करनी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे दोस्तों हमने पहला पौधा लगाया रूट बॉल के समेत वाला, वैसे हम क्या करेंगे कि सॉइल ऐड करेंगे। जो हमने एक मिक्सर बनाकर रखा हुआ है वही सॉइल है, कुछ अलग से मैंने इसमें कुछ ऐड नहीं किया। लेकिन इसके लिए हम क्या करेंगे कि पहले हमने थोड़ी सी मिट्टी डाली थी, नीचे एक लेयर बनाई थी, बाद में रूट बॉल को रखा था। इस पौधे को लगाने के लिए हम काफ़ी ज़्यादा सॉइल डालेंगे क्योंकि इसकी बास्केट ही है बिल्कुल। और अगर ये आप बास्केट हटाना चाहें तो हटा सकते हैं, लेकिन मैं बास्केट को हटाऊंगा नहीं क्योंकि मेरे को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो रूट्स हैं वो क्रॉस हो चुकी हैं, तो आपने इस तरीके से लगाना है, आप सेट कर सकते हैं। और बाद में वैसे के वैसे आपने वर्मी कंपोस्ट में और उसमें आपने जो मिट्टी है वो आपने ऐड करनी है और पौधे को लगा देना है। तो सिंपल तरीका है। तो दोस्तों अभी आपने करना क्या है कि ये काम करने के बाद आप क्या करें कि अपने पौधे को, जो मैंने वर्मी कंपोस्ट ऐड कर दी आप देख सकते हैं, आपने अपने पौधे को रखना है छाया में कम से कम 10 से 12 दिन के लिए छाया में रखना है। छाया में रखना ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि इसकी जो रूट बॉल है वो हट चुकी है, बास्केट से बाहर निकाला है, रूट्स बाहर ने जो हैं वो रही हैं, हवा में रही हैं। इससे क्या होगा कि थोड़े सी जो थोड़ा सा जो आपका पौधा है वो डाउन पीरियड में जाएगा। कहने का मतलब है कि वो थोड़ा सा मुरझाया हुआ रहेगा, थोड़ा सा डाउन रहेगा, उसमें वो पावर नहीं देखने को मिलेगी। और साथ में आपने क्या करना है कि डीएपी के 10 से 12 दाने ज़रूर दे देने हैं, जो आपने उसी समय देने हैं। इसे आपने दूसरे वाला पौधा जो मैंने आपको लगाकर दिखाया था रूट बॉल के समेत, उसमें नहीं, दूसरे में देने हैं जो आपने रूट बॉल रिमूव कर कर हटाया है, क्योंकि इसमें फास्फोरस होता है जो रूट्स के ऊपर जल्दी काम करेगा। और बाद में आपने अच्छे से देना है पानी, जैसे कि मैं दे रहा हूँ।
पानी देने के बाद दोनों पौधों में मैं पानी दे देता हूँ, दूसरे पौधे में भी दे देता हूँ। तो पानी देने के बाद इसे आपने रखना है छाएँ में। दोनों पौधों को रख सकते हैं, लेकिन जो हमने रूट बॉल के समेत लगाया है उसे रखने की ज़रूरत नहीं है, उसे आप बाहर भी रख सकते हैं। लेकिन जो रूट बॉल और बास्केट निकाल कर लगाया है उसे छाए में रखना है। कुछ दिन के लिए वो मर जाएगा, उसकी पत्तियाँ भी पीली पड़ेंगी, वो बिल्कुल डाउन सा जो है वो रहेगा। लेकिन अगर आप छाए में रखेंगे, पानी अच्छे से देते रहेंगे तो वो जल्दी जो है वो कवर हो जाएगा। तो दोस्तों बस यही रहता है कि अगर आप रूट बॉल और जब बास्केट निकाल कर पौधा लगाते हैं तो कुछ दिन के लिए पौधा मुरझाता है, पत्तियाँ पीली हो जाती हैं, एक बार पत्तियाँ पूरी गिर जाती हैं और आपका पौधा जो है वो फिर लॉन्ग टाइम के लिए अच्छा चलता है। तो आपको बार बार गमला भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि इसके साथ तो ना तो रूट बॉल थी और रूट्स भी बिल्कुल छोटी छोटी सी और थोड़ी थोड़ी सी रूट बॉल थी, जिससे क्या है कि दो तीन साल में अभी इसकी रूट्स प्रॉपर बनेगी, पौधा आपका इसी गमले में चलता रहेगा। और जो हमारा जो दूसरा पौधा था, इसकी रूट बॉल बिल्कुल साथ ही इसकी रूट्स बहुत ज़्यादा रूट बॉल में फंसी हुई थी, बहुत ज़्यादा थी, तो ये हमारा एक साल तक ही चलेगा, इसे हमको जल्दी चेंज करना पड़ेगा। तो बस इसी बात का आपने ध्यान रखना है। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Bye, take care, happy garden.